नमस्कार, मैं जतिन कुमार, Pragati Media की तरफ से। आज हम यहाँ पहुँचे, मैं आपको एक मंज़र दिखाऊंगा कि कैसे जो एक गरीब परिवार होता है, जो गरीब होता है ना, गरीब एक सीधे लफ्ज़ों में हम कहें तो उसको भगवान भी शायद वो उसके पक्ष में नहीं होता। मैं आपको मंज़र दिखाऊंगा। मैं नास्तिक नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपको एक मंज़र दिखाता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे पिछले दिन ये जल कर राख हो गया। ये जो इनकी जीवन भर की कमाई थी, ये गरीब, मैं आगे दिखाऊंगा आपको। ये देखिए मोटर बाइक अब कैसे ख़रीदी होगी, कैसे पैसे इकट्ठे करके। ये बच्चों का साइकिल, ये चारपाई, ये बर्तन, और यहाँ पे वो सामने जिसके ऊपर वो खाना बनाते थे, सब कुछ राख हो चुका है। आइए आगे लेके चलता हूँ मैं आपको। ये देश का भविष्य, जो बच्चे हमारे पढ़ते हैं, ये नज़दीक से दिखाने की मैं कोशिश करूँगा आपको। ये बच्चों की किताबें भी जलकर राख हो गई। ये कैसा प्रकृति का प्रकोप इनको झेलना पड़ा। अब इसके पीछे क्या रहस्य है, क्या बातें हैं, कैसे यहाँ पे आग लगी, ये एक सोचने का विषय। ये देखिए, कुछ भी नहीं बचा, कुछ भी इनके पास ऐसा सामान नहीं बचा जिससे ये अपना रोज़मर्रा का अपना जीवन जो है यापन कर सकें। इन्हीं से पूछते हैं कि क्या इनके साथ ये कैसे हुआ, कैसे क्या-क्या नुकसान इनका हुआ, क्या हुआ था आपके साथ?
हम लोग सभी बीस पच्चीस बंदे थे, सभी काम पे चले जाते हैं। एक बजे की टाइम था, उधर से फ़ोन आया, इधर दो तीन लेडीज़ थे, बच्चे थे, और उधर से फ़ोन आया कि इधर आग लग गई झुग्गी में। जितने देर हम लोग वहाँ से दस पंद्रह मिनट लगाने में बीस किलोमीटर दूर काम कर रहे थे, फिर भी स्पीड में आए, भाग करके आते आते इधर से कोई हेल्प नहीं हुआ हमारा। उनके बाद हमने सरकारी गाड़ी मंगा करके आग को बुझाया, तो उसमें हमारा हम लोग का बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया, कुछ नहीं बचा हम लोग के पास, पैसे पूसे जो भी थे, बाइक बुइक सब जल करके राख हो गए।
देखा हमने पीछे बहुत सारा सामान आपका, कोई भी ऐसा सामान नहीं बचा जिसके साथ आपको जीवन यापन आप कर सकें। ये क्या दिखा रहे थे आप? ये
ये पैसे थे हमारे कुछ बक्सों में, सब जल करके राख हो गए।
मैं कैमरामैन से कहूँगा कि ये दिखाएं। ये देखिए उनकी पूंजी जो इन्होंने पता नहीं कैसे मेहनत करके, दिन रात मेहनत करके कमाई थी, जो वो सभी जलकर राख हो चुकी है।
अब सरकारी तौर पे इनके पास कोई पहुंचा आपके पास?
नहीं, अभी तक सरकारी तरफ से हम लोग को कोई भी चीज़ कोई देखने के लिए भी नहीं आया इधर।
देखिए, ये मैं सीधे सीधे सरकारों को ये मैं बता दूं कि एक आम इंसान जो है वो कैसे महरूम रह रहा है। दो दिन हो गए इनकी झुग्गियों को आग लगे हुए, और जैसे आज हमें पता चला है, मैं फेसबुक पे देख रहा था, वी केयर फाउंडेशन की तरफ से वीडियो डाले गए थे और वहाँ से मांग की गई थी कि इनकी हेल्प करें, और वो खुद भी अपने अ, उसके बल के ऊपर वो लेके आए। मैं उनको भी दिखा देता हूँ वो राशन, ये देखिए वो कैसे वो भर के एक टेम्पू में लेके आए हैं। ये वी केयर फाउंडेशन के जो कार्यकर्ता हैं, ये जिन्होंने ये बीड़ा उठाया है एक गरीब परिवारों की हेल्प करने का। तो बहुत ही दुखदाई ये घटना है। मैं यहाँ पे रोष व्यक्त करना चाहता हूँ अपना, मैं Pragati Media की तरफ से ये गहरी चिंता व्यक्त करता हूँ और सरकारों को भी ये एक बताना चाहता हूँ कि आप ही की ये वोटर हैं, इन्हीं की वोटों से आप जीतते हैं, तो कृपया इनके ऊपर ध्यान दिया जाए और इनकी जो है आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए कोई ना कोई ऐसा स्टेप उठाया जाए और कोई ना कोई ऐसा हल इनका निकाला जाए कि ये जिससे ये इनका अपना जीवन जो है यापन हो सके। ये सामान देखिए, ये वी केयर फाउंडेशन की तरफ से ये लाया गया, ये चारपाई और ये हर वो चीज़ जो इनको चाहिए रोज़मर्रा की ज़िंदगी में। ये फल, ये राशन, ये इनको तरपाल दिए गए हैं जिससे ये अपना फिर से दोबारा एक नया आशियाना तैयार कर सकें। ये बर्तन, ये बर्तन, बहुत सा ऐसा सामान वी केयर फाउंडेशन की तरफ से। बात करेंगे वी केयर फाउंडेशन के जो सच्चे सिपाही हैं ये, इन्हीं से पूछेंगे आज इन्होंने कैसे, किस रूप में इनकी हेल्प की है। नमस्कार।
नमस्कार जी। अ, सबसे पहले मैं धन्यवाद करता हूँ Pragati Media का, जो कि हमारे साथ यहाँ पे सहयोग में साथ पहुँचा और यहाँ के इन गरीब लोगों की जो आवाज़ है वो प्रशासन तक पहुँचाने में हमारी मदद कर रहे हैं। तो ये घटना है परसों की। तो अ, मुझे क- परसों अ, फ़ोन आया था शाम को, इन्होंने अ, जो चंदन है यहाँ के, जो इनके ठेकेदार हैं, तो उनका मुझे फ़ोन आया था कि हमने आपका इंटरनेट से, फेसबुक से नंबर लिया है, तो हमारी संभव कोशिश की जाए, क्योंकि यहाँ पर हमारा सारा पैसा, धनराशि, कपड़ा सब कुछ जल के राख हो गया और प्रशासन की तरफ से कोई मदद की हमें उम्मीद नहीं है। तो मैंने शुभम जी और अ, रिक्की जी से बात करी थी कि ऐसे ऐसे है तो बताइए कब का करना है। तो हमने कल अ, पूरा दिन अ, जो भी अ, अपने आस पड़ोस से, घरों से, किसी के पास कपड़े से ऐसा हेल्प करी है, किसी ने कहीं उन्हें धनराशि से मदद की है, कहीं उन्हें बर्तन से हेल्प करी है। तो ये सारी अ, मदद जो करी है ये लोगों ने और हमारे संगठन को जो उन्होंने जिस स्वरूप से वो कर सकते थे उन्होंने हमारी मदद करी है। तो अभी हम यहाँ पर पहुँचे हैं, तो अभी हम देख रहे हैं कि अभी भी अ, दो दिन हो गए हैं इस वाक़या को, बट प्रशासन की तरफ से कोई इनकी मदद के लिए नहीं पहुँचा है। पर मेरी अ, प्रशासन से ये है कि हम एक एनजीओ चला रहे हैं, अ, हर लोगों का पैसा या लोगों की मदद लेके हम लोगों की मदद करते हैं, पर हम एक अ, जो एनजीओ चला रहे हैं, पर यह कि प्रशासन से मुझे ये है कि आप अभी तक जैसे 48 घंटे हो चुके हैं, क्योंकि इन लोगों के सिर पे अभी जैसे अभी अ, कोविड का चल रहा है, सारी चीज़ें हैं, कोई क्योंकि एक तरफ आपदा चल रही है, ऊपर से इनके ऊपर ये विपत्ति आ गई है, जो इन्होंने रोज़मर्रा की ज़िंदगी से जो कमाया था, आपने देखा कि सारे नोट इनके जल गए हैं, इनके पास आजीविका का कोई साधन नहीं है अभी। तो मेरी वही है अ, प्रशासन से कि एक बार आके यहाँ देखें देखें और इन लोगों की एक बार पीड़ा का कोई हल करें। बाकी वी केयर फाउंडेशन अ, हर अ, मद म- दुखी पीड़ित समय में पीड़ित की ह- मतलब संभव कोशिश करने का प्रयास करता रहता है और करता ही रहेगा जितनी हमसे संभव कोशिश होगी।
मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि ये वी केयर फाउंडेशन जो है ये जसवां में हमारे हिमाचल प्रदेश डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ता है। वहाँ से ये युवक चल करके आपने देखा होगा रास्ते में कितना पगडंडी जो थी इनकी यहाँ तक आने की, रास्ता बहुत ही ख़राब था। और ये विषम परिस्थितियों में भी हेल्प करने में पीछे नहीं हटते। अब देखिए ये डिस्ट्रिक्ट होशियारपुर पड़ता है, पंजाब में है हम। अब यहाँ पे आके हेल्प करना, मैं सल्यूट करता हूँ ऐसे एनजीओज़ को, Pragati Media सल्यूट करता है। और मैं सरकार से भी यही आग्रह करना चाहता हूँ कि यहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग कहाँ से होगी और कहाँ से ये लोग आपके दिशा निर्देशों का पालन करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम बने रहें सरकार में तो कृपया करके इन गरीबों की तरफ ध्यान दें। मैं बार-बार यही निवेदन करता रहता हूं कि एक जो अपने आस पड़ोस में हमें देखना चाहिए कि कौन इंसान जो है वो कैसे रह रहा है, उसको कोई दिक्कत तो नहीं, कोई गरीब है तो उसको हम किसी भी तरीके से उसकी मदद हम कर सकते हैं। मैं जतिन कुमार, Pragati Media की तरफ से।